दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Informate Education में। सो गाइस, मेरा नाम है रोहित प्रजापति और आज हम बात करने वाले हैं online source of income के बारे में। बहुत सारे बच्चे होंगे, आप में से students भी हो सकते हैं या फिर जॉब professionals भी हो सकते हैं। लेकिन अगर आप जॉब प्रोफेशनल भी हैं तो भी एक साइड बाय साइड income बनाना क्या ख़राब है, वो भी online है ना। चाहे आप कहीं ऑफिस से वर्क कर रहे हो, चाहे आप जॉब में अपने घर से वर्क कर रहे हो, तो एक side by side online income हो जाए तो क्या ख़राब है, है ना। तो उसी से रिलेटेड चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, काफ़ी कुछ जानने को और समझने को इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। So let's go guys. So देखो, सबसे पहले freelancing. Freelancing is a type of work where you are self employed and offer your services to different clients, usually online. Mainly online होता है। बहुत सारे लोग जिन्होंने इसके बारे में सुना होगा, आपको पता होगा, बहुत सारी online वेबसाइट्स हैं। आप चाहो तो ब्राउज़र पे सर्च कीजिए, online वेबसाइट्स जो भी फ्रीलांसिंग करते हैं आपको मिल जाएंगे वहाँ पे बहुत सारे। तो जहाँ पे चाहे वहाँ पे जाके आप अपना जो भी आपको अच्छा लगे उस प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी आईडीज़ बना सकते हैं, प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं और धीरे धीरे आप उस पर वर्क कर सकते हैं। डिपेंड्स, आपके पास कुछ स्किल्स भी होनी चाहिए, जैसे कि you can work on various projects like programming हो गया, ग्राफिक्स हो गया, है ना, कॉपीराइटिंग हो गया, डेटा एंट्री हो गई और बहुत सारी चीज़ें हैं। चाहे वीडियो एडिटिंग आती हो, फोटो एडिटिंग आती हो, या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो कि आपको पता होगा। तो अगर जिसमें भी आपको लगे कि भाई मैं ये चीज़ अच्छी बना सकता हूँ, कर सकता हूँ, तो आप online जाके अपनी सर्विसेज दे सकते हैं। <clears throat> ठीक है। तो freelancing can be flexible, rewarding way to earn money, gain experience. Money भी अर्न कर सकते हो, साथ साथ एक्सपीरियंस भी हो जाएगा एक साइड बाय साइड अगर कुछ नया ट्राई कर रहे हो तो। तो आगे बढ़ते हैं गाइस, जो कि है एफिलिएट मार्केटिंग। अच्छा, अब एफिलिएट मार्केटिंग जिनको नहीं पता है उनको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया जाए। Affiliate marketing is a type of marketing where you earn commissions. यहाँ पे कमीशन बेस पे काम होता है, ठीक है, बाय प्रमोटिंग पीपल्स और कंपनीज प्रोडक्ट और सर्विसेज। अब देखो यहाँ पे क्या है कि इसके लिए ना आपको कुछ ना कुछ थोड़ा सा एक तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ना आपका कुछ अच्छा इन्फ्लुएंस होना चाहिए, ठीक है, लोग आपको जानने चाहिए, थोड़ा उन लोगों पर आपका भरोसा भी होना चाहिए, है ना, आपके ऊपर लोगों का भरोसा होना चाहिए। तो आप क्या करोगे कि कुछ मान लो कोई सर्विस या कोई फिर प्रोडक्ट के बारे में एक्सप्लेन करोगे तो साथ साथ उसमें अपना एफिलिएट लिंक दे दोगे उस प्रोडक्ट से रिलेटेड किसी भी ई कॉमर्स वेबसाइट का। वहाँ से जैसे भी वो बंदा जाके परचेज़ करता है उस प्रोडक्ट को, तो आपको थोड़ा सा उसमें कमीशन मिल जाएगा। डिपेंड्स प्रोडक्ट कौन सा है, कैसा है, अलग अलग कमीशंस होते हैं उनके अकॉर्डिंग। कहीं दस परसेंट भी हो सकता है, कहीं पाँच परसेंट भी हो सकता है। मान लो कोई दस हज़ार का प्रोडक्ट है, दस परसेंट हुआ तो हो गया आपका एक हज़ार का कमाई, है ना। तो ऐसे होती हैं चीज़ें। तो depends. So you find a product you like, जो भी आपको पसंद है रिकमेंड कर सकते हो दूसरों को through website, social media, emails, है ना, डिपेंड्स। तो ये आप पूरा पढ़ लेना, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको क्लीन कर देता हूँ, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं गाइस, डिजिटल मार्केटिंग। हाँ, तो डिजिटल मार्केटिंग ओवरऑल एक तरह से समझ लो कि पूरा online पे जो भी है ना, सोशल मीडिया हुआ, वेबसाइट क्रिएशन हुआ, वेबसाइट का प्रमोशन हुआ, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन हुआ, सब कुछ आता है, पे पर क्लिक, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं इसमें। तो ये काफ़ी ब्रॉड कॉन्सेप्ट हो जाता है। बहुत सारे लोग इसके पर्टिकुलर सेगमेंट पे भी काम करते हैं, एक एक सेगमेंट पे, लेकिन बहुत सारे लोग ओवरऑल भी लेते हैं ताकि इसको ओवरऑल मैनेज किया जा सके।
तो डिजिटल मार्केटिंग में भी आप चाहो तो फ्रीलांसिंग कर सकते हो, जो कि पहला ऑप्शन था। अगर आपको अच्छी डिजिटल मार्केटिंग आती है तो आप फ्रीलांसिंग पे जा सक फ्रीलांसिंग वेबसाइट पे जा सके अपनी सर्विसेज दे सकते हो। तो digital marketing is a form of marketing that use internet, ठीक है, online based digital technologies such as computers, smartphones, social media and promote products and services. Okay, so digital marketing में क्या होता है कि can include various tactics such as search engine optimization, pay per click advertising, email marketing, social media marketing, content promotion, contact marketing, photo editing, बहुत सारी हो जाती है। फनल वगैरह भी क्रिएट किया जाता है अगर सेल्स से रिलेटेड है तो वो एक थोड़ा अलग कॉन्सेप्ट हो जाता है, ठीक है। तो डिजिटल मार्केटिंग ओवरऑल काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन है अगर आप एक अपने बिज़नेस को, अगर आपका खुद का बिज़नेस है उसको प्रमोट करना चाहते हो, आपकी खुद की सर्विसेज है उसको प्रमोट करना चाहते हो, या फिर कोई और ऑर्गेनाइजेशन आपसे प्रमोट करना चाहती है, तो अगर आपको अच्छी डिजिटल मार्केटिंग आती है तो आप अच्छी सर्विसेज दे सकते हो अपनी। तो ठीक है, तो ये भी एक अच्छा, बहुत अच्छा ऑप्शन है और इसे आप चाहो तो फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स पे जाके दे सकते हो, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं गाइस। अगला है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर। अगर आप सोशल मीडिया पे एक अच्छे इन्फ्लुएंसर बन चुके हो, काफ़ी अच्छे से चीज़ों को समझाते हो, लोगों का आपका आपके ऊपर भरोसा है, तो ये अच्छी बात है। आपके पास आपका एक अच्छा ऑडियंस बेस है जो आपको भरोसा करता है, और आपका भी ये कर्तव्य बनता है कि आप भी उनको कुछ अच्छे प्रोडक्ट्स हुए या कोई सर्विसेज हुए उनको बताओ कि हाँ ये चीज़ है मार्केट में जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी। तो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर अगर बन गए हो तो काफ़ी अच्छी अर्निंग भी कर सकते हो, साथ साथ लोगों को हेल्प भी कर सकते हो कुछ अच्छा प्रोडक्ट अगर है मार्केट में तो उसको उन तक पहुंचाने के लिए, है ना। तो social media influencer is a person who has a large loyal following, जैसे कि मैंने बताया मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो गए, चाहे यूट्यूब हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, टिकटॉक को यहाँ से काट दो, ओके। तो social media influencer creates shares contents on a specific topic such as fashion, beauty, gaming, travel, more, जो भी आपका इंटरेस्ट है, डिपेंड्स। अगर आप ब्लॉगिंग करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, एजुकेशन से रिलेटेड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। जैसे कि हमारा ये जो चैनल है ये भी एक एजुकेशनल पर्पज़ से रिलेटेड है, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना डिफरेंट चीज़ों के बारे में। Social media influencer can also collaborate with brands. Brands के साथ कोलेब्रेशन होता है जिसमें कोई ब्रांड होगा आपसे कोलेबरेट करेगा, बोलेगा कि भाई हमारा ये प्रोडक्ट है, अगर आपके जो भी व्यूअर्स हैं, जो भी आपके जो आपके साथ आपको देखते हैं, अगर उनके लिए कुछ सूटेबल है तो आप प्लीज़ रिकमेंड कीजिए अपने व्यूअर्स को। तो ये टोटल चीज़ें होती हैं और उसके बदले आपको कुछ पैसे भी मिलते हैं, डेफिनेटली मिलते हैं, तो काफ़ी अच्छा अर्निंग सोर्स भी है। और साथ साथ इसमें प्रॉफिट क्या है कि विन विन सिचुएशन है। देखो जो बंदा सर्विस दे रहा है या प्रोडक्ट बेच रहा है उसके लिए भी हो गया कि भाई अगर उसका प्रोडक्ट बचेगा तो उसकी सेल्स बढ़ेगी। अब आपके लिए क्या है कि आपको कमीशन, आपको कुछ पैसे भी देगा वो अगर आप उसका प्रोडक्ट या सर्विस को प्रमोट कर रहे हो। और साथ साथ यह है कि अगर वो अच्छा प्रोडक्ट को अगर प्रमोट कर रहे हो, अच्छी सर्विस को प्रमोट कर रहे हो आप, तो जो आपके जो व्यूअर्स हैं उनको भी अगर वो हेल्प कर रहा है, वैल्यू फॉर मनी दे रहा है, तो वो भी विन विन सिचुएशन होगा, उनके लिए भी फ़ायदेमंद होगा। तो तीनों तरह से विन विन सिचुएशन है। तो इन्हीं चीज़ों पर हमें वर्क करना चाहिए, अनएथिकल वे में नहीं करना चाहिए कोई भी चीज़। आगे बढ़ते हैं गाइज।
सो गाइस, कंटेंट राइटिंग भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगर आप इसमें अच्छे हो, अगर आपको आइडियाज़ आते हैं, डिफरेंट तरीके की स्क्रिप्ट लिख सकते हो, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। जैसे कि थोड़ा एक्सप्लेन कर दिया जाए कि content writing process of planning, writing, editing web content typical typically for digital marketing purpose. अब अब इसको आप डिजिटल मार्केटिंग में भी यूज़ कर सकते हो, और जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि फ्रीलांसिंग से रिलेटेड भी वर्क होता है, तो ये फ्रीलांसिंग में भी आ जाता है। तो आप online आराम से इसको अच्छे से कर सकते हो अगर आप if you have some idea about this, ठीक है। तो it can include writing blog post, articles, scripts for videos, है ना, पॉडकास्ट हो गए, बहुत सारे पॉडकास्ट आजकल फेमस हैं, पॉडकास्ट रिलेटेड कुछ स्क्रिप्ट आप बना सकते हो, तो उनसे रिलेटेड भी आप चीज़ों पे वर्क कर सकते हो, कंटेंट राइटिंग कर सकते हो कि भाई आपका जो पूरा पॉडकास्ट है, मान लो एक घंटे का, आधे घंटे का जो भी होने वाला है, तो उसको कैसे डिज़ाइन कर सकते हो कि भाई स्टार्टिंग से ये ये क्वेश्चंस होंगे, एंडिंग ऐसे होगी, स्टार्टिंग ऐसे होगी, बीच में ये चीज़ें डिस्कस होंगी, तो वो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो content writing also a practice of producing content that educates the readers, improves branding, solves the confusion and pulls the prospective customers towards end of the buying funnel. अच्छा, इसका सेल्स में भी यूज़ होता है, बहुत अच्छा। अगर अगर आप सेल्स से रिलेटेड हो तो आप अगर इसके बारे में जब पढ़ोगे तो काफ़ी अच्छे तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकोगे। सो गाइज, आशा करता हूँ काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। और कुछ और एडिशनल चीज़ें जैसे कि ऑनलाइन सोर्स ऑफ income के हो सकते हैं, जो कि ये मैंने मेंशन कर रखे हैं, आप चाहो तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और बारी बारी से इनको पढ़ सकते हो। जैसे ई बुक हो गया, स्टार्टिंग ऑफ ब्लॉग हो गया, ये सब भी अपने आप में काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं। सो गाइज, आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी, जिससे आप एक side by side earning create कर सकते हैं। लेकिन डिपेंड करता है आप स्टेप लें, अगर आप स्टेप लोगे, कर, करने लगोगे, और ऐसा नहीं है कि महीने, दो महीने, पाँच महीने में रिजल्ट आ जाएगा। बहुत लोगों को मिल भी जाता है जल्दी, लेकिन कुछ कुछ लोगों को, ज़्यादातर लोगों को थोड़ा समय लगता है। तो थोड़ा समय दीजिए, बाद में आपको ज़रूर रिटर्न में बहुत कुछ देख के जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।